नमस्कार, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में CARRYEXAM। आज से डेली क्लास इंग्लिश के चलेंगी, जो कि सबसे पहला चैप्टर इंग्लिश में noun का चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर आपका प्रोनाउन होगा, सारे चैप्टर कवर होंगे, तो आप इन सारे लेक्चरों से आप जुड़े रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं इंग्लिश के बारे में, इंग्लिश क्या होता है, ठीक है। English, what is the English? English क्या है? एक लैंग्वेज है। क्या है? एक लैंग्वेज है, ठीक है। इंग्लिश एक लैंग्वेज है। लैंग्वेज के साउंड से बना है, ठीक है, साउंड से। और साउंड क्या है? 26 लेटर, ठीक है, लेटर्स। अब लेटर्स क्या होता है? लेटर्स का मतलब वो होता है जो सिंबल को, ठीक है, लेटर मतलब जो सिंबल को रिप्रेजेंट करता हो, ठीक है, साउंड को रिप्रेजेंट करता हो, उसे हम सिंबल लेटर्स कहते हैं, ठीक है। और लेटर्स कितने प्रकार के होते हैं? देयर इज अ 26, दो प्रकार के होते हैं, पहला वावेल और दूसरा कॉन्सोनेंट, ठीक है, दूसरा कॉन्सोनेंट, ठीक है। वावेल में आपको पता ही है ए ई आई ओ यू, ठीक है। कॉन्सोनेंट में पता ही होगा बी सी डी एसेट्रा, ठीक है। ये आपको पता चल गया इंग्लिश का एक लैंग्वेज है, ठीक है, एक लैंग्वेज है और जो कि साउंड से मिलकर बना है, ठीक है। 26 लेटर होते हैं, ठीक है। और इसमें दो प्रकार के होते हैं लेटर्स में, वॉवेल और कॉन्सोनेंट। अब बात करते हैं वर्ड की, ठीक है। वर्ड क्या होता है? वर्ड हमारा क्या होता है? Word, what is the word? Word क्या होता है? A meaning, a meaningful unit of letter, meaningful unit of letter, ठीक है। लेटर्स मतलब कहने का मतलब अगर हम फॉर एग्जांपल के लिए अगर पेन ले रहे हैं तो यह एक मीनिंगफुल यूनिट है, ठीक है, लेकिन लेटर्स है। लेकिन अगर हम एन ई पी लिख लें तो this is not meaningful unit. We can say that कि अगर वर्ड की बात करें तो एक जो भी लेटर का हो ना, एक मीनिंगफुल हो, ठीक है, उसका यूनिट जो भी हो मीनिंगफुल यूनिट ऑफ लेटर हो, ठीक है। अब बात करते हैं पार्ट ऑफ स्पीच, ठीक है, कितने पार्ट ऑफ स्पीच होते हैं ये बात करते हैं। तो सबसे पहले पार्ट ऑफ स्पीच में बात करेंगे हम पार्ट्स ऑफ स्पीच, ठीक है, पार्ट ऑफ स्पीच। सबसे पहले क्या आता है? noun, noun, ठीक है। noun में क्या कहेंगे? ऑल नेमिंग नेम या नेमिंग वर्ड कह सकते हैं, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में नेमिंग वर्ड भी कहते हैं। कोई भी नाम हो दैट इज कॉल्ड noun, ठीक है। दूसरा प्रोनाउन, ठीक है, प्रोनाउन क्या होता है? Replace a noun, replace a noun मतलब noun के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को हम प्रोनाउन कहते हैं। अब बात करते हैं तीसरा एडजेक्टिव। एडजेक्टिव क्या होता है? एडजेक्टिव क्या होता है? कह रहा है क्वालिफाई और noun या प्रोनाउन, मतलब ये दोनों को अगर क्वालिफाई कर रहा है तो न, वो एडजेक्टिव होगा, ठीक है, noun और प्रोनाउन, ठीक है।
noun या प्रोनाउन दोनों को क्वालिफाई कर रहा है तो that is called noun और प्रोनाउन, ठीक है, एडजेक्टिव। अब बात करते हैं वर्ब। वर्ब क्या होता है? वर्ब जो हम कार्य करते हैं, मतलब जो भी एक्शन करते हैं that is called of verb, ठीक है, सॉरी वर्ब। वर्ब क्या होता है? एक्शन, जो भी हम एक्शन करते हैं दैट इज कॉल्ड वर्ब। अब वही बात करते हैं एडवर्ब। एडवर्ब क्या होता है? जो हम वर्ब को क्वालिफाई करते हैं दैट इज कॉल्ड एडवर्ब, ठीक है। एडवर्ब क्या होता है? जो हम वर्ब को क्वालिफाई करते हैं, वर्ब, ठीक है, क्वालिफाई अ वर्ब, ठीक है, क्वालिफाई अ वर्ब, ओके। जो भी हम क्वालिफाई करते हैं वर्ब को उसे हम एडवर्ब कहते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं एडवर्ब के बाद क्या आता है, ये हमारा क्या था, फिफ्थ नंबर। अब सिक्स नंबर कह रहा है भैया प्रेपोजिशन क्या होता है, ठीक है, इसको प्रेपोजिशन बोलते हैं, प्रेपोजिशन, ठीक है। प्रेपोजिशन क्या होता है? रिलेटिंग वर्ड, ठीक है, रिलेटिंग वर्ड, रिलेटिंग सॉरी, ठीक है, रिलेटिंग वर्ड, दो शब्दों को, ठीक है, वो आपस में रिलेट करने को हम कहते हैं प्रेपोजिशन, ठीक है। अब बात करते हैं कंजंक्शन। कंजंक्शन क्या होता है? कंजंक्शन, ठीक है, कंजंक्शन क्या होता है? कनेक्टिंग वर्ड। क्या होता है? कनेक्टिंग वर्ड, ठीक है। अब उसके बाद क्या आता है? आठवां इंटरजेक्शन। क्या आता है? इंटरजेक्शन, इंटरजेक्शन, ठीक है। ये क्या होता है? इंटरजेक्शन सडन फीलिंग, ठीक है, सडन फीलिंग, ठीक है, या एक्सप्रेसिंग वर्ड। कंजक्शन में आपको पता ही चल गया, कंजक्शन मतलब वो होता है जो दो शब्दों को जोड़ा जाए, ठीक है, दैट इज द कंजक्शन। अब इंटरजेक्शन क्या होता है? सडन फीलिंग और एक्सप्रेसिंग वर्ड। मैं फिर से एक बार रिवाइज कर दे रहा हूँ, आप देख सकते हैं। जैसा सबसे पहले हमने बात क्या किया था, सबसे पहले हमने इंग्लिश की बात की थी। इंग्लिश क्या है? एक लैंग्वेज है, ठीक है, लैंग्वेज है जो साउंड से मिलकर बना है, ठीक है। और लेटर्स मतलब वह सिंबल होता है जो साउंड को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। लेटर मतलब वह होता है जो साउंड को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। लेटर दो प्रकार के होते हैं, पहला vowel A E I O U और दूसरा कॉन्सोनेंट, ठीक है। अब सेकंड बात की हमने वर्ड। वर्ड क्या, a meaningful unit of letter that is called word, ठीक है। थर्ड हमने बात किया पार्ट ऑफ स्पीच। सबसे पहले बात किया noun के बारे में। noun क्या होता है? All living word is called noun. Pronoun की बात कर रहे हैं, जिस noun के स्थान पर कोई भी शब्द प्रयोग होता है दैट इज कॉल्ड प्रोनाउन, ठीक है। एडजेक्टिव की बात करें, क्वालिफाई और noun आर प्रोनाउन, ठीक है। जो हम noun और प्रोनाउन को क्वालिफाई करता हो उसे हम एडजेक्टिव कहते हैं। थर्ड हमने क्या बात किया, वर्ब। वर्क जो भी हम कार्य करते हैं, मतलब जो भी एक्शन करते हैं दैट इज कॉल्ड वर्ब, और उस एक्शन को जो क्वालिफाई करेगा ना वो एडवर्ब कहलाएगा, ठीक है। प्रेपोजिशन कह रहा है रिलेटिंग वर्ड, ठीक है, रिलेटिंग वर्ड, ठीक है। और कंजक्शन आपको बता ही दिया, कनेक्टिंग वर्ड, ठीक है।
अब बात करते हैं नेक्स्ट क्या होता है फ्रेज, ठीक है। फ्रेज क्या होता है, फ्रेज, ठीक है, फ्रेज क्या होता है, ठीक है, group of, groups of words without, ठीक है, विदाउट कंप्लीट मीनिंग। अब इसका आप पढ़ने के बाद ही आपको समझ आ गया होगा कि group of word without complete meaning मतलब शब्दों का समूह तो रहेगा लेकिन उसका अर्थ नहीं रहेगा, ठीक है। शब्दों, ग्रुप ऑफ वर्ड्स, शब्दों का वह समूह जिसका अर्थ नहीं रहेगा, ठीक है, दैट इज कॉल्ड फ्रेज। तीन प्रकार के फ्रेज होते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे तो noun फ्रेज होते हैं, ठीक है। दूसरा बात करेंगे तो एडजेक्टिव फ्रेज होते हैं, ठीक है। और तीसरा अगर बात कर रहे हैं तो एडवर्ब फ्रेज होते हैं, ठीक है, एडवर्ब फ्रेज होते हैं। ये there is three types of phrase, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे हम सेंटेंस के बारे में, ठीक है। सेंटेंस क्या होता है? सेंटेंस, सबसे पहले sentence, a group of, a group of word, ठीक है, a group of words which makes complete sense, ठीक है। कहने का मतलब शब्दों का वो समूह जो एक अर्थ दे, ठीक है, जो एक सेंस दे, दैट इज कॉल्ड sentence, ठीक है, या कंप्लीट मीनिंग दे। अब अरेंजमेंट ऑफ, कह रहे हैं अरेंजमेंट ऑफ वर्ड, ठीक है, अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स को हम क्या कहते हैं, सेंटेक्स कहते हैं। सेंटेक्स ये एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, ठीक है। अरेंजमेंट ऑफ वर्ड जिसे हम कहते हैं सेंटेक्स, ठीक है, इसे हम सेंटेंस कहते हैं। अच्छा, अब स्ट्रक्चर की बात करेंगे, सेंटेंस के बाद हम स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, तो स्ट्रक्चर क्या बनेगा आपका, स्ट्रक्चर देख लीजिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम बात करेंगे सब्जेक्ट की, ठीक है। सेकंड हम बात करते हैं वर्ब की, और थर्ड हम बात करते हैं ऑब्जेक्ट की, दैट इज द सेंटेंस, ठीक है। अब वर्ब में भी दो प्रकार के आते हैं, पहला क्या होता है हेल्पिंग वर्ब, ठीक है, और दूसरा क्या होता है मेन वर्ब, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब। मेन वर्ब में ही वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब का सेकंड फॉर्म, वर्ब का थर्ड फॉर्म, वर्ब का फर्स्ट प्लस एस या ई एस जोड़ते हैं, प्लस वर्ब का आई एन जी जोड़ते हैं, ठीक है। ये सारे मेन वर्ब में होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं स्ट्रक्चर आपको पता चल गया। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो sentence anylisis के बारे में बात करेंगे। उसके बाद हम डायरेक्ट जाएंगे noun के टॉपिक पे, ठीक है। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं sentence anylisis के बारे में, ठीक है। सेंटेंस, sentence ठीक है, एनालिसिस, sentence anylisis की बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम sentence anylisis की बात कर रहे हैं तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, राम हैज डिसाइडेड, ठीक है, decided the team, Ram has decided the team. ये बताइए इसमें वर्ब कौन है, सब्जेक्ट कौन है, मेन कौन है, मेन वर्ब कौन है और ऑब्जेक्ट कौन है, ठीक है। तो हम सबसे पहले अगर बात कर रहे हैं तो ये हमारा हो गया सब्जेक्ट, राम क्या है, सब्जेक्ट, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा हेल्पिंग वर्ब, ठीक है, और ये हमारा क्या हो गया मेन वर्ब, और ये क्या हो गया the team is the object. अब आपको स्ट्रक्चर से क्लियर हो गया होगा कि हमने इसके पहले अभी क्या बताया था स्ट्रक्चर में, subject plus verb plus object, verb में हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे subject helping verb main verb object, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है Manoj will, sorry, my friend, my friend Ram is writing some book, ठीक है, सम बुक। अब इसमें आप बताइए कौन इसमें आपका सब्जेक्ट है, कौन वर्ब है, कौन। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे तो आपको यही लग रहा होगा कि यह माई, माय फ्रेंड सब्जेक्ट है, ठीक है। राम क्या है, ये भी सब्जेक्ट है, ये क्या है, हेल्पिंग वर्ब है, ठीक है, ये क्या है, मेन वर्ब है, ये क्या है, ऑब्जेक्ट है। बट ऐसा नहीं है मेरे दोस्त, मैं आपसे फिर से बोलना चाह रहा हूँ, जो सेंटेंस में लिखा है इसमें आप फिर से ध्यान से देखिए, ये सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है। मैं आपको फिर से बताना चाह रहा हूँ, जैसे कि my friend Ram is a writing some books, तो इसका आंसर क्या होगा मैं आपको बता दे रहा हूँ। इसका आंसर होगा आपका राम, ये आपका जो है सब्जेक्ट है, राम माय फ्रेंड, ठीक है, Ram my friend, Ram my friend is writing some book, same हो जाएगा, ठीक है। राम क्या हो गया सब्जेक्ट, और ये माय फ्रेंड जो हो गया ना एडिशनल, एडिशनल इंफॉर्मेशन हो गया, ठीक है, क्या हो गया एडिशनल इंफॉर्मेशन। तो चलिए इसी बार स्ट्रक्चर एक बता देता हूँ आपको। तो अगर सब्जेक्ट प्लस, ठीक है, helping verb plus main verb plus object, ये आपका स्ट्रक्चर है, ठीक है, सिंपल सेंटेंस का। लेकिन अगर सब्जेक्ट प्लस कोई भी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आ रहा है, ठीक है, तो उसके सब्जेक्ट के बाद हम लगाएंगे, जिसे हम कहते हैं एडिशनल इंफॉर्मेशन, ठीक है, एडिशनल इंफॉर्मेशन को ही हम क्या कहते हैं, एट्रीब्यूट कहते हैं, जो आगे चल के हम पढ़ेंगे एडजेक्टिव में भी, ठीक है, एट्रीब्यूट, एट्रीब्यूट कहते हैं, ठीक है, एडिशनल इंफॉर्मेशन को ही हम एट्रीब्यूट कहते हैं। ओके, नाउ और इसके बाद हम सेम लिख देंगे हेल्पिंग वर्ब, मेन वर्ब, ठीक है, जैसा सेंटेंस चल रहा है वैसा चलेगा। मतलब कहने का मतलब आप क्वेश्चन में आप देख सकते हैं, जैसे कि my friend Ram is writing some books, तो यहाँ पे my friend is not a subject, it is the additional subject, additional, ठीक है, एडिशनल इंफॉर्मेशन। तो सबसे पहले सब्जेक्ट कौन है, Ram, Ram my friend is writing some books, ठीक है। अब बात करते हैं हम, ठीक है, अब हम बात करते हैं, एक मिनट, ठीक है, अब हम बात करते हैं किसकी, अब हम बात करेंगे तो द ग्रेट, अ, क्या बोलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट की तरफ सेंटेंस, अ, दूसरा क्वेश्चन हमारे सामने कह रहा है, ठीक है, तीसरा क्वेश्चन हमारे सामने कह रहा है कि अगर मिस्टर, मिस्टर मोहन, ठीक है, Mohan the professor will take the responsibility, ठीक है, कह रहा mister Mohan the professor will take the responsibility, ठीक है, तो इसका आप क्वेश्चन को सही करिए, ठीक है, तो आपका आंसर क्या होगा, it's a right answer, but इसमें क्या है आप बताइए, सब्जेक्ट कौन है, वर्ब कौन है, क्या है। तो mister Mohan the professor will take the responsibility, यानी कि आपका subject, additional information, main, uh, helping verb, main verb and object, ठीक है, क्लियर, ठीक है। अब हम बात करेंगे, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The question, the question of this exercise confused, confused us, ठीक है, कह रहा है the question of this exercise confused us. अब ये नेक्स्ट लेवल का क्वेश्चन है, तो आप देख सकते हैं the question is a subject of this exercise, ठीक है, the question आपका सब्जेक्ट है। अब ये प्रेपोजिशन के बाद क्या आ गया, ये पार्टिटिव है, इसे हम क्या कहते हैं, पार्टिटिव, पार्टेटिव, यानी ये पूरा सब्जेक्ट है बट इसको प्रेपोजिशन के बाद हम जोड़े हैं, ठीक है, प्रेपोजिशन के बाद जोड़ दिए हैं तो ये पार्टेटिव है, ठीक है। अगर ये बोल दिया जाए the question confuses, this is wrong, the question of the exercise, मतलब इस एक्सरसाइज में से जो क्वेश्चन आया है ना उसमें मुझे क्वेश्चन है, उसमें मुझे प्रॉब्लम है, ठीक है, कंफ्यूज है, ठीक है। तो इसका आपका स्ट्रक्चर बन सकता है सब्जेक्ट प्लस प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन, ठीक है, सब्जेक्ट प्लस प्रेपोजिशन, जिसे हम क्या कहते हैं, पार्टेटिव, ठीक है, सॉरी पार्टेटिव या एडजेसेंट, ठीक है, एडजेसेंट कहते हैं, ठीक है, पार्टेटिव एडजेसेंट कहते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट लेवल की, जो बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए। अब बात करते हैं नेक्स्ट लेवल की, तो हम बात कर रहे हैं, तो जैसे कि आप देख रहे हैं, अब बोल दे रहा है अगर, ठीक है, Ram, Ram is a, Ram is a nice doctor, आप लगाइएगा इस क्वेश्चन को, ठीक है। Mohan, Mohan become an doctor, इन दोनों क्वेश्चन को आप सॉल्व कीजिए, ठीक है, दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करिए। तो आपको भी पता होगा ये क्या है, सब्जेक्टिव, ये क्या है, हेल्पिंग वर्ब, ये क्या है, ठीक है, ये आपका क्या है, सब्जेक्ट, अभी आपको बता रहे हैं ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये पूरा क्या है, ऑब्जेक्ट है। लेकिन हम क्या कह रहा है, राम क्या है, सब्जेक्ट है, और ये देखिए subject plus verb plus object है। लेकिन यहाँ एक चीज़ आप देख रहे होंगे कि Ram is a nice doctor, मतलब क्या कह रहा है, राम एक अच्छा, अच्छा डॉक्टर है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो ये ऑब्जेक्ट है ना, ऑब्जेक्ट जो है ना, इसे हम क्या कहते हैं, ठीक है, कह रहा है सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट की जगह क्या कहेंगे, ऑब्जेक्ट की जगह सब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन को कंप्लीट करने वाले को हम सब्जेक्ट कंप्लीमेंट कहते हैं, ठीक है, सब्जेक्ट कंप्लीमेंट कहते हैं, ठीक है, कंप्लीमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं, ऑब्जेक्ट की जगह सब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन कंप्लीट करने वाले को हम क्या कहते हैं, सब्जेक्ट कंप्लीमेंट कहते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे है Mohan become an a doctor, कौन डॉक्टर बनना बनेगा, तो जाहिर सी बात है मोहन। तो यानी कि जो ऑब्जेक्ट की जगह, ठीक है, ऑब्जेक्ट की जगह सब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन कंप्लीट करने वाले को हम क्या कहते हैं, सब्जेक्ट कंप्लीमेंट कहते हैं। तो अब नेक्स्ट पढ़ते हैं आगे, आपको इतना समझ ही आ गया होगा। अब बात करते हैं एक चीज़ और, एक क्वेश्चन की तरफ और बढ़ते हैं। जैसे क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है, क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि दे ही give me ten, ठीक है, टेन रुपीज़। अब क्या कह रहा है, टेन रुपीज़। अब इसमें आप बताइए कौन वर्ब है, कौन एडजेक्ट, कौन वर्ब है, कौन सब्जेक्ट है। तो हमारा ये क्या है, सब्जेक्ट है। ये हमारा क्या है, मेन वर्ब है, ठीक है। ये क्या है हमारा, ओह कंफ्यूजन, ये तो ऑब्जेक्ट आ गया। तो फिर ये क्या है, ये भी ऑब्जेक्ट है। अब दो ऑब्जेक्ट, दोनों ऑब्जेक्ट में क्या डिफ़िकल्टी है, तो सबसे पहले हम स्ट्रक्चर बनाएंगे, ठीक है। सबसे पहले हम स्ट्रक्चर पे देख रहे हैं, तो सबसे पहले स्ट्रक्चर क्या था, subject plus helping verb plus main verb plus object, ये आपका था, ठीक है। अब क्या रहा है, ऑब्जेक्ट भी दो प्रकार के होते हैं, पहला डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, दूसरा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब डायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट वो ऑब्जेक्ट होता है जो वर्ब के अकॉर्डिंग आया हो, ठीक है, that is called direct object, ठीक है, वर्ब के अकॉर्डिंग आया हो, और ये कंपलसरी है, ठीक है। और सब्जेक्ट क्या होता है, नॉट कंपलसरी, आए या ना आए कोई दिक्कत नहीं है, बट लेकिन वर्ब के अकॉर्डिंग ऑब्जेक्ट आ रहा है तो वो कंपलसरी होता है, ठीक है। अब इसमें सी गिव मी, ये कौन सा है, गिव मी क्या है, इनडायरेक्ट, और ये टेन रुपीज़ डायरेक्ट। अब कैसे है देख लीजिए आप, ही गिव मी, अगर मैं इसको हटा दें, ही गिव मी what, क्या दिया तुम्हें, ये तो आपको पता नहीं है, लेकिन यहाँ पे अगर कह दें ही गिव मी टेन रुपीज़। दोस्तों तब हम बात करते हैं noun की, ठीक है। जैसे कि noun आप देख रहे होंगे, यूज इसका होता है फंक्शनल ग्रामर की तरह, ठीक है। noun क्या होता है, सबसे पहले आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था मैं, noun क्या होता है, ठीक है। noun क्या होता है आपका, नेमिंग वर्ड होता है, ठीक है, नेमिंग वर्ड। noun क्या होता है, नेमिंग वर्ड होता है, ठीक है। और इसको यूज किस किस तरीके से कर सकते हैं, इसको यूज टोटल तीन तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। पहला यूज कैसे कर सकते हैं, विजिबल, ठीक है। विजिबल मतलब आपको जो चीज़ दिखाई दे रहा हो, ठीक है। इनविजिबल जो चीज़ आपके सामने उपस्थित ना हो, जो आपको सिर्फ महसूस आप जो कर सकते हैं, ठीक है, इनविजिबल होता है वो। जैसे कि आप पर्सन को आप देख सकते हैं, ठीक है, पर्सन, प्लेस, थिंग और फील्ड ओनली। इनविजिबल में फील्ड ओनली मतलब जैसे कि आपका F A Q S, F A Q S मतलब होता है आपका फीलिंग, ठीक है, एक्शन, क्वालिटी एंड स्टेट, ठीक है। ये सब क्या होते हैं, इनविजिबल होते हैं, लेकिन ये कैटेगरी noun के में ही आते हैं। और थर्ड आपका क्या होता है, यूनिट, ठीक है, जो कि आपको यह मैं इसी टॉपिक में ये भी है, ठीक है। तो ये तीन तरीके से आपको noun होते हैं, ठीक है, विजिबल, इनविजिबल, यूनिट, ठीक है। अब बात करते हैं हम क्या, आइडेंटिफिकेशन ऑफ noun, कैसे noun की पहचान करें, ठीक है। Identification of ident sorry आइडेंटिफिकेशन ऑफ noun, ठीक है, of noun, identification of noun, यह तीन तरीके से हम पहचान सकते हैं। पहला डब्ल्यू एच ओ, ठीक है, हु से पहचान सकते हैं, व्हाट से पहचान सकते हैं, हुम से पहचान सकते हैं। अगर तीन शब्द सेंटेंस में आपको मिल रहे हैं तो आप जान लीजिएगा वो चीज़ noun बना रहा है, ठीक है। अब आप देखते हैं कैसे, चलिए सेंटेंस पे हम बात करते हैं, ठीक है। सेंटेंस आपके पास ये रहा, ठीक है। सेंटेंस क्या है, पहला राम कॉल्ड रीना, तो आपका क्वेश्चन क्या बनेगा, हु कॉल्ड रीना। हु जैसे ही बना ये ना, डब्ल्यू एच जैसे हु बन रहा है ना, ये सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट हमारा क्या होता है, noun, ठीक है। अब ये कह रहा है राम कॉल्ड हुम, ये भी क्या बना, noun, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट है बट ये noun है, ठीक है, ठीक है। हु कॉल्ड रीना तो आपका होगा राम, तो ये सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट noun है और यह ऑब्जेक्ट है, noun है, ठीक है। तो बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के, the captain decided the team. जैसे आपको बता दिया था द कैप्टन सब्जेक्ट, वर्ब और ये ऑब्जेक्ट है। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन करेंगे who decided the team, who decided the team, तो ये आपका क्या हो गया, noun हो गया। Who decided the team, noun. अगर क्वेश्चन पूछता है the decide, the captain decided what, यहाँ पे आपका क्वेश्चन किससे निकल रहा है, व्हाट से निकल रहा है। अगर व्हाट से निकल रहा है तो ये भी आपका noun है, ठीक है। अब कह रहा है लव चेंज अ पर्सन, ठीक है, लव चेंज अ पर्सन, तो अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन उठ सकता है जैसे व्हाट चेंज अ पर्सन, ये डब्ल्यू एस से हो रहा है, उठ रहा है क्वेश्चन, ठीक है, तो आपका ये भी noun है, ठीक है। और अब पर्सन क्या है, ये अ पर्सन हो गया आपका भी, ठीक है। Love change what a person, तो ये आपका भी noun है, ठीक है। The boy bought a bag, तो the boy is a noun, ठीक है, noun है, और ये आपका है the boy, who bought the boy, the boy, ये डब्ल्यू एस से बन रहा है क्वेश्चन मार्क, ठीक है, और ये व्हाट से बन रहा है, तो ये भी noun है, ठीक है। तो आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। Honesty is the best policy, honesty is the best policy, honesty, what is the best policy, अगर व्हाट का क्वेश्चन बन रहा है तो ये भी noun है, ठीक है। अगर ऐसे भी कह सकते हैं ऑनेस्टी इज द व्हाट, तो ये भी आपका noun बन रहा है, व्हाट से निकल रहा है तो ये भी noun है, ठीक है। Love makes a life beautiful, यहाँ पे आपका क्या है, लव क्या है, what makes, what makes life beautiful, तो आपका आंसर होगा लव, तो लव है तो यानी कि आपका ये भी noun हो गया, ठीक है। बाकी सब आपको पता ही होगा, ठीक है। अब बात करते हैं, एक क्वेश्चन और आ सकता है, जैसे राम, ठीक है, वेंट राम वेंट होम। अब यहाँ पूछ सकता है हु वेंट होम, तो ये तो noun हो गया, ठीक है, बट ये आपका ये वेयर का आंसर दे रहा है, राम वेंट वेयर। जब वेयर का आंसर दे रहा है तो ये noun नहीं होगा, ये आपका एडवर्ब होगा, जो कि आपका एडवर्ब क्लास में बताया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हु वेंट राम, तो noun आपका क्या है, राम है, और होम जो है वो एडवर्ब है, ठीक है। ये नॉलेज के लिए था। अब चलिए इसके पर से हम बात करेंगे क्या, noun के काइंड्स के बारे में, ठीक है। noun काइंड्स, ठीक है, noun काइंड्स के बारे में बात कर रहे हैं। सबसे पहला noun क्या होता है, प्रॉपर noun, प्रॉपर noun, ठीक है। प्रॉपर noun में सबसे पहले क्या होता है, पर्टिकुलर, पर्टिकुलर नेम, ठीक है। और सेकंड क्या होता है, सेकंड आपका क्या होता है, इनिशियल जो लेटर होता है ना स्टार्टिंग का, वो क्या होना चाहिए, इनिशियल लेटर, ठीक है, अपर केस होना चाहिए। क्या होना चाहिए, अपर केस होना चाहिए, ठीक है। जो स्टार्टिंग का आपका लेटर होगा वो अपर केस से ही होगा, आप उसको स्मॉल लेटर से डिनोट मत कीजिएगा, ठीक है। अब हम तीसरा बात करेंगे, और इसमें जो प्रॉपर नेम ऑफ पर्सन होता है, इसमें जीरो आर्टिकल होता है, ठीक है, जीरो आर्टिकल होते हैं, ठीक है। और एग्जाम्पल के लिए आप जैसे ले सकते हैं राम, किसी का नाम हो गया, किसी का प्लेस हो गया, राम न्यू दिल्ली, ठीक है। ये सब एग्जाम्पल है जो कि प्रॉपर noun है। इसको राम को आर, आर ए एम ना लिखना, उसको रेम बढ़ेंगे, ठीक है। तो इसीलिए राम को ऑलवेज कैपिटल लेटर में हमेशा लिखेंगे, ठीक है, जब प्रॉपर noun की बात करेंगे। तो अब बात करते हैं सीधे हम चल के कॉमन noun पे। सेकंड क्या हमारा है, कॉमन noun, ठीक है, कॉमन noun, ठीक है, कॉमन noun. कॉमन noun में हम जनरली क्या करते हैं, जनरली में कहते हैं इसमें जनरल नेम लिखते हैं, ठीक है, और जनरल नेम से रिप्रेजेंट, और इसका क्या होता है, इनिशियल लेटर, ठीक है। यहाँ पे हम बात करेंगे कॉमन noun की, ठीक है। कॉमन noun क्या होता है, generally name represent the class, ठीक है। और इनिशियल लेटर जो होता है वह आपका इनिशियल लेटर क्या होता है, लोअर केस होता है। क्या होता है, लोअर केस होता है, ठीक है। और इसमें आर्टिकल आप यूज करेंगे ए एन एंड द की, ठीक है, प्लस कॉमन noun, ये सब आपका आर्टिकल यूज होगा, ठीक है। किसमें, आपका कॉमन noun में, ठीक है। अब बात करते हैं एग्जाम्पल की। तो एग्जाम्पल में जैसे आपका सिटी, सिटी मतलब कोई भी सिटी हो सकता है, मैन कोई भी आदमी हो सकता है, ठीक है, बॉय कोई भी लड़का हो सकता है, तो ये सब कॉमन noun है, ठीक है। अब बात करेंगे मटेरियल noun की, ठीक है। अब बात करेंगे मटेरियल noun की, ठीक है।
Material noun, material noun, material noun क्या होता है सबसे पहले आप जान लीजिएगा। Name of substance, name of substance, ठीक है, नेम ऑफ सबस्टेंस। एग्जाम्पल में आप जैसे देख सकते हैं कॉटन, ठीक है, गोल्ड, और थर्ड क्या है, आयरन। ये सब क्या है, this is called material noun, ठीक है। Name of substance is a material noun. अब फोर्थ बात करेंगे हम क्या, कलेक्टिव noun. कलेक्टिव noun को क्या कहते हैं हम, ठीक है, समूह वाचक संज्ञा, ठीक है। A group of, group of similar, ठीक है, group of similar, group of similar मतलब एक समान के समूह, ठीक है। जैसे क्लास हो गया, फैमिली हो गई, इसमें फैमिली मतलब जो घर के ही लोग होते हैं, बेबी हो गई, गैंग हो गया, और ये सॉइल हो गया। ये सब क्या है, एग्जाम्पल है आपके कलेक्टिव noun के। आगे चल के कलेक्टिव noun को मैं डिटेल में बताऊंगा, बट अभी प्रेजेंट टाइम में ये आपके लिए इतना बेसिक क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं फिफ्थ वन, एब्स्ट्रैक्ट noun. क्या बात करेंगे, एब्स्ट्रैक्ट noun, ठीक है। क्या बात करेंगे, एब्स्ट्रैक्ट, ठीक है, एब्स्ट्रैक्ट noun, ठीक है। अब एब्स्ट्रैक्ट noun क्या होता है ये जान लीजिए आपका एफ ए क्यू एस, जैसा इसके पहले मैंने आपको ये बता दिया था noun के ही दौरान में। पहला एफ का मतलब क्या होता है, ठीक है, एफ का मतलब क्या होता है, फीलिंग, क्या होता है, फीलिंग। और दूसरा क्या होता है, ए का मतलब एक्शन, और क्यू का मतलब क्वालिटी, ठीक है, और थर्ड क्या हो गया, स्टेट्स, ठीक है। ये सब फीलिंग का हो गया मतलब आपका कोई भी चीज़ जो आप महसूस कर, एक्शन जो आप क्रिया करते हैं, ठीक है। क्वालिटी मतलब जो कि, क्वालिटी मतलब आपको पता ही होगा, ठीक है। और स्टेट मतलब आपका हो गया जो अवस्था है, ठीक है। क्वालिटी मतलब गुण होता है, ठीक है। और बात करेंगे ऑनेस्टी क्या होता है, जैसे क्वालिटी आपकी हो गई ऑनेस्टी, ये ऑनेस्टी क्या है, क्वालिटी है। लाफ्टर हो गया, ये सारे एग्जाम्पल हैं, ठीक है। एंजाइटी हो गई, एंजाइटी मतलब आपको मेंटली डिसऑर्डर, ठीक है। लव हो गया, ठीक है, सॉरी हेट्रेड हो गया, ये सब सारे क्या हैं, this is called everything is the abstract noun, ठीक है। अब बात कर रहे हैं हम सीधे अफेक्स के बारे में, ठीक है। इसी से जुड़ा कुछ, सॉरी, इसी से जुड़ा कुछ क्वेश्चन है। अफेक्स, एफेक्सेस क्या होते हैं, ठीक है। सबसे पहले एफेक्सेस क्या होते हैं तो हम बात करेंगे, ये तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। मेनली हम दो प्रकार के पढ़ते हैं, पहला प्रीफिक्स पढ़ते हैं, ठीक है, पहला हम क्या पढ़ते हैं, प्रीफिक्स, और दूसरा क्या पढ़ते हैं, सफिक्स, ठीक है, सफिक्स, दूसरा हम सफिक्स पढ़ते हैं, ठीक है। प्रीफिक्स आपको पता होता है जो शब्दों के पहले जुड़ के आता है, ठीक है, जो शब्दों से पहले जुड़ा होता है उसे प्रीफिक्स कहते हैं, ठीक है।
और जो बाद में शब्दों के बाद में जुड़ता है लास्ट में, उसे हम सफिक्स कहते हैं इन हिंदी। लेकिन in English when talk about तो ये रूट होता है, ठीक है, इसका मेनली रूट होता है। इसे हम क्या कहते हैं, the basic form of word, the basic form of word, ठीक है, the basic form of word, ये हम कहते हैं बेसिक फॉर्म। और इसी रूट में जब इधर आपका जुड़ रहा है तो इधर प्रीफिक्स है, और जब इधर साइड में आपका जुड़ रहा है तो सफिक्स है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल हम देख सकते हैं इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल आपका पॉसिबल मतलब do you know very well, possible मतलब क्या होता है, कोई चीज़ संभव है। लेकिन जब इम्पॉसिबल लिख दिया, जब हमने प्रीफिक्स कर दिया, तो हम इसको बोल सकते हैं ना असंभव, बोल सकते हैं कि नहीं। तो ऐसे ही इम्पेयरमेंट हो गया, इम्प्योर हो गया, इम्पेयरमेंट हो गया, ठीक है, इम्पेयरमेंट हो गया, इम्प्योर हो गया, ई टी सी एक्सेट्रा, ठीक है। अब बात करते, अगर यही चीज़ हम बात करेंगे सफिक्स के बारे में, तो सफिक्स में कहता है भैया एक्साइट, एक्साइट का क्या होगा, एक्साइटमेंट, एक्साइटमेंट, ठीक है। रिवाइज, ये क्या हो गया, रिवीजन। और ये सब याद रख लीजिएगा, ये सब एब्स्ट्रैक्ट noun है, ठीक है, सारे जितने भी हैं एब्स्ट्रैक्ट noun है, ठीक है। अब बात करते हैं जैसे कि बेसिक रूट में हम जब, बेसिक रूट में हम जब यहाँ पे, ठीक है, ये रूट मान लीजिए हो, सपोज that है, और जब हम प्लस सफिक्स करते हैं तो कुछ वर्ड हैं जो आप नोटिस कर सकते हैं, ठीक है। और जो सफिक्स बनाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, एब्स्ट्रैक्ट, क्या कहते हैं, एब्स्ट्रैक्ट noun कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, एब्स्ट्रैक्ट noun कहते हैं, ठीक है, एब्स्ट्रैक्ट noun कहते हैं, उसे एब्स्ट्रैक्ट noun मेकर कहते हैं, ठीक है, मेकर कहते हैं। तो कौन कौन से हैं ये वर्ड आप नोटिस कर लीजिएगा, एसन, ठीक है, सन, आइजन, आयन, ठीक है, नेस, सिप, ये सारे वर्ड अगर आपको दिखाई दे रहे हैं वर्ड के लास्ट में तो आप डेफिनेटली कह दीजिएगा कि यह अनकम, ये आपका एब्स्ट्रैक्ट noun है, ठीक है। ट, टी, ली, ठीक है, और आपका टी एच ई एच, ये सारे जितने भी वर्ड है ना, ये सारे आपका एब्स्ट्रैक्ट noun है, ठीक है। और एब्स्ट्रैक्ट noun ही हम एफेक्स में ही जो पढ़ते हैं, ठीक है। एफेक्स आपको पता चल गया होगा, प्रीफिक्स भी पता चल गया होगा, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ वर्ड के बारे में जो अगर आप देख सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे तो अब बात करेंगे हम noun कैटेगरी के बारे में। क्या बात करेंगे, noun कैटेगरी, ठीक है, noun कैटेगरी।
ठीक है, noun कैटेगरी के बारे में बात कर रहे हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे काउंटेबल noun के बारे में। काउंटेबल noun क्या बारे में, काउंटेबल noun. काउंटेबल noun क्या होता है, ठीक है, सबसे पहले बात करेंगे तो काउंटेबल noun और अनकाउंटेबल noun, ठीक है, अनकाउंटेबल noun, ठीक है, दो प्रकार के noun होते हैं, पहला काउंटेबल noun, दूसरा अनकाउंटेबल। काउंटेबल noun में आपको पता होगा, बचपन से पढ़ रहे होंगे कि काउंटेबल noun वो noun होता है जिसको गिना जा सकता है, अनकाउंटेबल जिसे गिना ही नहीं जा सकता। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ काउंटेबल noun वो होते हैं जो कॉमन noun होते हैं, ठीक है, कॉमन noun है तो काउंटेबल noun है। और ये सिंगुलर से आपका क्या बन सकता है, सिंगुलर से आपको प्लूरल बनाया जा सकता है, ठीक है, एस या ई एस लगाया जा सकता है काउंटेबल noun में। But when we talk about the uncountable noun, we can use the, uh, we can say that abstract noun, ठीक है, प्रॉपर noun, सब क्या है आपके अनकाउंटेबल noun है, ठीक है, और मटेरियल noun, ये सब क्या है आपके हैं अनकाउंटेबल। इसमें don't be pluralise, always be singular, मतलब ये सिंगुलर ही रहते हैं, ठीक है, इसमें प्लूरलाइज नहीं किया जाता है। अब कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे कि आप बताइएगा कौन कौन से इसमें सिंगुलर वो काउंटेबल है कुछ और कौन अनकाउंटेबल है, ठीक है। तो अब बात करते हैं एग्जाम्पल के लिए। तो ये क्या है आपका सिंगर, ठीक है, काउंटेबल है कि नहीं, ठीक है। ज्वेलरी क्या है आपका, ज्वेलरी, ठीक है। सेकंड आप बोल सकते हैं पोयम, थर्ड बोल सकते हैं सीन, फोर्थ आप बोल सकते, फिफ्थ बोल सकते हैं सीनरी, और सेवन बोल सकते हैं स्टार, ठीक है, डे, मन, आप उसके बाद बोल सकते हैं मोहन, ठीक है, हेल्थ, ठीक है, और उसके बाद बोल सकते हैं मैंगो। ये सब आप बताइए कि कौन काउंटेबल है कौन अनकाउंटेबल है इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले आपका सिंगर क्या है, सिंगर काउंटेबल है कि अनकाउंटेबल है। सिंगर से आप सुनते ही सोच रहे होंगे सिंगर यार कोई भी सिंगर हो सकता है, तो ये सिंपल सी बात है, कॉमन noun में आ रहा है, ठीक है, तो ये काउंटेबल है, ये कॉमन noun में आ रहा है, ठीक है, कॉमन noun में आ रहा है, तो जिससे हम कह सकते हैं ये काउंटेबल है। अब बात करते हैं ज्वेलरी, ठीक है, ज्वेलरी ई आर वाई लास्ट में जुड़ा है, जैसा कि आपको मैंने पहले भी बता चुका हूँ, ई आर अगर जुड़ा हुआ है लास्ट में ना, ठीक है, अभी आपको जैसे यहाँ पे ई आर वाई होगा, नहीं है तो आप नोट कर लीजिए, ई आर वाई अगर लास्ट में जुड़ा है तो भी आपका अनकाउंटेबल noun होगा, ठीक है। सारे सफिक्स होते हैं, एब्स्ट्रैक्ट noun होते हैं, ठीक है। ये एब्स्ट्रैक्ट noun है, ठीक है, क्या है, एब्स्ट्रैक्ट noun है। अगर एब्स्ट्रैक्ट noun है तो जाहिर सी बात है यह अनकाउंटेबल noun है। क्या है, अनकाउंटेबल noun है, ठीक है, अनकाउंटेबल noun. अब पोएम क्या है, ठीक है, पोएम तो कोई भी हो सकता है, जाहिर सी बात है, तो कॉमन noun हो गया, ठीक है। अब सीन क्या है, सीन तो कोई भी हो सकता है ना, आप अभी पिक्चर का सीन देख सकते हैं, स्टडी का सीन देख रहे हैं, अभी यहाँ का जो लेक्चर देख रहा हूँ वो सीन देख रहे हैं, तो ये भी आपका क्या हो रहा है, काउंटेबल हो गया, ठीक है। लेकिन सीनरी, सीनरी जब आप देख रहे हैं तो लास्ट में ई आर वाई जुड़ रहा है, तो when the suffix इन मैं कह रहा है when the suffix basic form of word then we can use the abstract noun, we can say that abstract noun. तो हम इसे क्या कहेंगे, एब्स्ट्रैक्ट noun. तो abstract noun always come the uncountable noun, तो यानी यह अनकाउंट। सिंपली आप देखिएगा जब भी वर्ड के लास्ट में ई आर जुड़ रहा है तो आप उसको अनकाउंटेबल बना दीजिएगा। स्टार क्या है, स्टार लोग कहते हैं कि काउंटेबल अनकाउंटेबल noun है, कुछ कहते हैं अनकाउंटेबल, लेकिन मैं कह रहा हूँ काउंटेबल noun है। क्यों? क्योंकि आप जैसे स्टार गिन सकते हैं सप्तऋषि, या अगर ये भी स्टार ही हैं तो इनको गिना जा सकता है, ठीक है, सारे की बात नहीं कर रहे हैं। अब जैसे आप मान के चलिए अगर आपके पास एक मार्कर है या दो मार्कर है, ठीक है, तो अभी तो आप गिन ले रहे हैं, लेकिन अगर कह दिया जाए कि सभी मार्कर गिनिए तो क्या आप गिन सकते हैं? इम्पॉसिबल। तो ऐसे अगर आप चुनिंदा गिने हुए हैं ना तो उसको गिना जा सकता है, तो that is called countable noun. Day क्या है, डे कोई भी हो सकता है, कॉमन noun है, uncountable. Mohan proper noun, that is the uncountable noun. Health, health में देखिए टी एच जुड़ा है, टी एच जुड़ा है, हिल, हिल से हेल्थ बना है, तो यानी कि आप कह सकते हैं इसको भी अनकाउंटेबल noun. मैंगो कोई भी हो सकता है हम, ठीक है, लंगड़ा हो गया, लूला हो गया, कोई भी आम हो सकता है, तो आपका हो गया कॉमन noun, कॉमन noun हो गया तो that's for countable noun, ठीक है। ये आपका पहचानने का तरीका था काउंटेबल और अनकाउंटेबल के बारे में। अब इसी से हम बात करेंगे क्या, कलेक्टिव noun की तरफ, ठीक है। कलेक्टिव noun की मैं आपसे पहले ही बताया था, कलेक्टिव noun की तरफ बढ़ते हैं हम, ठीक है। कलेक्टिव noun, ठीक है, कलेक्टिव noun क्या होता है? कलेक्टिव noun में आपको मैं स्टार्टिंग में ही बता दिया था, सिमिलर क्या होता है, group of similar, sorry group of similar, ठीक है, जिसे हम कहते हैं कॉम्पैक्ट, और दूसरे को क्या कहते हैं, नॉन कॉम्पैक्ट। अब कॉम्पैक्ट क्या होता है और नॉन कॉम्पैक्ट क्या होता है? कॉम्पैक्ट आप जान लीजिए क्या होता है। कॉम्पैक्ट क्या होता है, जिसमें self sufficient, self sufficient in meaning, इन मीनिंग, ठीक है। सेल्फ सफिशिएंट जब मीनिंग रहे ना तो उसे हम काउंटेबल NOUN कहेंगे। कॉम्पैक्ट की जब बात करेंगे, कलेक्टिव NOUN में जब कह रहे हैं ग्रुप ऑफ सिमिलर, जब दो टाइप के होते हैं, पहला कॉम्पैक्ट और दूसरा नॉन कॉम्पैक्ट। कॉम्पैक्ट में कह रहा है सेल्फ सफिशिएंट इन मीनिंग, जब अपने में वो खुद में अगर वह मीनिंग सफिशिएंट है, वो मीनिंग दे रहा है तो वो काउंटेबल NOUN होगा। But non self sufficient, non compact में क्या होता है, सेम होता है, ठीक है। सेल्फ सफिशिएंट इन मीनिंग है, यहाँ पे होगा it is not self sufficient, it is not self, ठीक है, सफिशिएंट। और ये क्या होता है, अनकाउंटेबल, ठीक है, अनकाउंटेबल NOUN होता है, ठीक है। ये क्या होता है, अनकाउंटेबल NOUN होता है। तो अब जैसे एग्जाम्पल की बात करें, एग्जाम्पल की बात कर ले रहे हैं तो जैसे हो गया क्लास। क्लास आपको, आपका क्लास सुनते ही आपका पता चल जाएगा कि काउंटेबल NOUN है, क्यों क्लास किसका होता है, स्टूडेंटों का होता है। अब बात करें फैमिली, फैमिली आपको पता ही चल, चल सकता होता है, फैमिली किसका होता है, परिवार का होता है, जो मतलब सदस्य हैं लोग सगे ब्लड रिलेशन से, तो दैट्स फॉर फैमिली, ठीक है। अब बात करते हैं बेबी, बेबी ये यहाँ पे आपका अनकाउंटेबल है, ठीक है, अनकाउंटेबल है, क्या है, अनकाउंटेबल है, ठीक है। अब बात करते हैं आर्मी, आर्मी क्या है, काउंटेबल, क्या है, आर्मी काउंटेबल। टीम क्या है, अनकाउंटेबल, ठीक है, टीम क्या है, अनकाउंटेबल, ठीक है। टीम क्या होता है, प्लेयरों का होता है, ठीक है। और प्राइड क्या होता है, प्राइड आपका क्या होता है, अनकाउंटेबल, ठीक है। और यह प्राइड ऑफ लायंस होते हैं, ठीक है, प्राइड्स ऑफ लायन होता है। अगर हम अनकाउंटेबल को प्लूरल बनाने की कोशिश करें तो क्या होता है, अनकाउंटेबल को प्लूरल बनाने के लिए, अनकाउंटेबल को प्लूरल बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें एडजेसेंट जोड़ देते हैं, ठीक है, एडजेसेंट, जो कि मैं एडजेसेंट आपको पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है, एडजेसेंट जोड़ देते हैं। जैसे यहाँ पे जो भी आपका वर्ड है, ठीक है, ऑफ अनकाउंटेबल, ठीक है, ऑफ प्लस प्लूरल, ठीक है। जैसे एग्जांपल में आप देख सकते हैं, ठीक है, बेबी ऑफ अ गर्ल, ऐसे आप लिख सकते हैं, ठीक है। पेक ऑफ द वुल्स, ठीक है। पहला आपका वर्ड बेबी ऑफ गर्ल्स, जो भी लास्ट में आपका होगा ना वो आपका प्लूरल रहेगा। तो आई होप आपको यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट।